सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल साधना गोल्ड को और पाएं वीडियो सब से पहले और हाँ बेल आइकन तबाना ना भूलें आज तक मैंने जितना देखा है समाज में संसार में गरीवी का मूल कारण है अकरमन्यता काम ना करना मेहनत ना करना अच्छी सोच ना रखना अच्छी नीती ना बनाना अच्छा अच्छे रास्ते पर ना चलना आदमी पांस सरोपे कमाता है और ढाई सरोपे की शराब पी लेता है और बाद मैं रोता है वगवान तुमने हमें गरीब बनाया तो इश्वर को कोशने से क्या होगा आप जो कमाते हैं कितना बचाते हैं क्या उप्योग करते हैं भगवान ने दो हाँच आपको भी दिये है दो हाँच टाटा विडला डानी अम्वानी को भी दिये है उनके कोई चार-चे हाँच तो है नहीं क्यों जी है ताटा बड़ला जी के कितने हांच हैं, दो, आपके कितने हैं, उनकी भी दो आख्या हैं, उनका भी वजन उतना ही होगा लगभग जितना आपका होगा, लगभग वो भी आक्सिजन लेते हैं हे अपन लोग भी आक्सिजन वो भी डाल रोटी खाते होंगे भरख इतना है कि वो अपने समय का सदोप्योग करते हैं उनकी नीतियां आच्छी है सही राष्टे पर चलते हैं हम लोग पड़े हैं विश्तरों में दस दस वज़े तक तो सोते हैं रात के बारा वज़ जाते हैं सौने में एक वज़े तक मस्ती करते हैं मोवाइल वाट से फेस वक चलाते हैं और सवेरे दस वज़े तक सोते हैं ना उठने का समय है ना सौने का समय है ना काम करने की जिम्मेदारी है आज के लोगों में दस बजे एक आफिस खुलने का समय है साहब साधे दस बजे आ रहे है आदा गंटा लेट कैसे हो गए चाय में लेट हो गए चाय में लेट हो गए चाय पांच रुपए की है और तीस मिनट कितने के है चाय की कीमत बाजार में 10 रुपे होती है 20 रुपे होती है और क्या होगी है 30 मिनट कितने महँगे है बताओ 30 मिनट चलू 15 मिनट कीमती है या एक कब चाय कीमती है हमारे देश में ऐसे कितने लोग मिल जाएंगे जो एक कब चाय के लिए अपना पंद्रा मिनट बिगाड देते हैं हाँ या ना सही है यह बात हमारे देश में ऐसे कितने लोग हैं जो एक कप चाय के लिए कितने मिनट बिगाड देते हैं पंद्रा मिनट, बीस मिनट चाय तो मिल जाएगी पर जो पंद्रा मिनट भी गाड़ दिये आपने, वो नहीं मिले क्या निसकर्स निकला, कि हमारे देश में समय की वैल्यू नहीं कुछ लोगों के पास समय की वैल्यू नहीं काश समय को महत्व दिया होता, कहते हैं समय को कभी न ठुकराईएगा समय को आपने एक बार ठुकराईगा, तो समय आपको बार बार ठुकराईगा इसलिए समय को न ठुकराईगा समय बड़ा बलवान होता, पुरुष बली नहीं होता है, समय होता बलवान भीलन गोपी लूट लई, वही अरजुन, वही वान समय समय की बात जाए तो समय बड़ा बलवान होता है मेरी मा समझाओ ये बात अपने बच्चों को कि समय का दुरुपयोग ना करे कुछ भी तूफान आ जाए कुछ भी हो जाए पर अपने समय से अपना काम करना सीखो समय का सदुपयोग करना सीखो कुछ करना सीख़, खाली फुर्षत, बैठना, मतलब मूर्खता, करते रहे, करते रहे, कुछ ना करो, तो सास्त्रों को पढ़ते रहे, गीता को पढ़ते रहे, कुछ सीखते रहे, हर दिन हमें कुछ ना कुछ ना सीखना चाहिए, रोज हमें कुछ ना कुछ सीखना चाहिए सही है मैया समझ में आ रहे सीखते रहा आगे बढ़ते रहा करते रहो कुछ काम करने वाला व्यक्ती सारीरिक रूप से भी स्वस्त होता है और मानसिक रूप से भी स्वस्त होता अकरमणी आदमी बैठा बैठा बीमार पड़ जाता है मांसिक रूप से भी ग्रसित हो जाता परिशन हो जाता बुढ़ापा आ गया इसका मतलब यह नहीं क्या कुछ नहीं करेंगे आप मंदर में जाके कीरतन ही करिए गीता का पाट करिए बुढ़ापा है रामार अच्छे संसकार दीजिए गाउं के लोगों को महले के लोगों को सोसाइटी के लोगों को अच्छा काम करिए बुढ़ापा आ गया है रेटारमेंट हो गया है कुछ नहीं कर सकते तो आप जो बच्चे हैं जो गलत रास्ते पर जा रहे हैं सब बच्चों को आप अच्छे रास्ते पर ले जाईए क्योंकि आप बूढ़े हैं आपको जीवन जीने का अनुभव जादा है अपने अनुभव शेर करने लग जाईए कुछ दीजिए देश को समाज को कुछ कीजिए कुछ ना करने की अपेक्छा कुछ करना स्रेश्ठ है अरे कीर्त नहीं करो सीताराम सीतारा कुछ ना करो तो कथा ही सुने मंदर में जाके जाड़ो ही लगा दो भगवान के दरवाजिया कुछ ना करने की अपेक्छा कुछ करना स्रेश्ठ है सही है करना सीखि बस भगवान यही कहते है कि जो मेरी सरण में आया है जो मेरा बनके आया है मैं उसके लिए सब कुछ करूँगा भगवान होते तो लोग गरीब क्यों होते यह कोई सवाल नहीं है अकर्मन्यता से लोग गरीब है अब दूसरी वाल कि आज सब कुछ होने पर भी लोग परेशान क्यों है क्योंकि सबसे बड़ी गलती यह है जब भगवान ने गोवर्धन उठाया बहुत ध्यान से समझिएगा हम लोग सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं जीवन में वो समझिएगा गिरी राजी एक उंगली से किसने उठाया भगवान स्री क्रिष्ण ने अब जो ग्वालवाल थे सखा थे मित्र थे उन्होंने किसी ने अपना कंधा लगा लिया किसी ने एक लाठी ली और लाठी लगा ली किसी ने दौनों हाथ पहाड पर लगा दिये और थोड़ी देर बाद ग्वालवालों ने भगवान स्री क्रिष्ण से कहा कनहिया तुम कुछ खा लो भगवान बोले मैं खाऊंगा तो पहाड नीचे नहीं आ जाएगा तो गालवालों ने का कनहिया क्या पहाड तुमने उठा रखा है अरे हम लोगों ने इतनी लाठीया लगाई है हम लोगों ने हाँच लगाए एक अंधे लगाए तो पहाड तुमने थोड़ी उठाया हम सबने उठाया हमारा भी योगदान भगवान बोले अच्छा ठीक है तो तुम लोग समालो फिर मैं नीचे करता हूँ हाथ हाँ हाँ तुम नास्ता करो भगवान ने थोड़ी से उंगली नीचे की तो जितने लाठियां लगी जी सब चड़ चड़ करके तूट गई पहाड नीचे आँ सब भगवान ने उंगली उपर अब ब्रजवासियों ने सबने अपने कंधे डंडे हाँच नीचे कर लिए समझ हमें अब आया कि पहाड हमारे बल से नहीं ये तो गोविंद के बल से खड़ा हुआ ये छोटी सी कछा क्या मैसेज देख के जा रही है मैसेज यह है कि सब का भार सब का भार किसके हाँच में है भगवान के हाँच में आप लोगोंने जो कंधे लगा रखे हैं मैं कर रही हूँ, मैं कर रहा हूँ आपने जो लाठियां लगा रखी है मैंने ये किया मैंने वो किया आपने जो हाथ लगा रखा है मैं न होता तो ऐसा न होता मैं न होता तो मर जाता ये गलत फैमी निकाल दो किसी के कुछ करने से कुछ नहीं होता हुई है सुई जो राम रची राखा हम और आप कुछ नहीं कर सकते हम आप कुछ करने वाले ही नहीं है सब कुछ करने वाले कौन है भगवान जो लोग इस सच्चाई को नहीं स्वीकार करते जो लोग इस सच्चाई को नहीं मानते वो लोग दुखी होते है जो हो रहा है वह भगवान के इक्षा से हो रहा जो हुआ था वह भी भगवान की एक्छा से हुआ था जो होगा वह भी भगवान की एक्छा से होगा अच्छा आप क्या कर सकते हैं बताईए आप मैंसे ऐसे कितने लोग हैं हम सबसे सवाल कर रहे हैं बताईए आपके पास कितना पावर है आप क्या कर सकते हैं क्या आप दिन को रात बना सकते हैं, क्या आप नदी को समुद्र बना सकते हैं, क्या आप बूढ़े को जवान बना सकते हैं, क्या जवान को बूढ़ा बना सकते हैं, क्या आप चाह कर भी अपनी कमर का दर्द मिटा सकते हैं दवाई ही तो खा सकते हैं अच्छा इलाज ही तो करा सकते हैं वो इलाज के बाद भी दर्द जाएगा या नहीं ये आपके हाँच में होता तो दर्द ही ना होता किसान खेत में बीजी ही तो गो सकता है कितने कुंटल फसल आएगी किसके हाँच में क्या है आपकी बेटी का विवाह कब होगा ये आपके हाँच में है आपकी बहु के बेटा ही होगा या बेटी ही होगी ये आपके हाँच में बोलो मेरी मा फिर क्या आपके हाँच में आपको कितना लाभ होगा कितनी हानी होगी यह आपके हाँच में हैं इसलिए विंदास आनंद पूर्वक जिन्द की जीना सीखो टैंसन लेके मरो मत घबराव मत जो कश्ट आए संकट आए फेस करते चलो उस सिच्वेशन को हैंडल करते चलो घबराव मत डरो मत क्योंकि जो हो रहा है कहीं न कहीं भगवत इक्षा है इसलिए हर हाल में प्रसंद रहना सीखिये आपके हाँच में हमारे हाँच में कुछ नहीं है इसलिए जब कुछ है ही नहीं तो हम किसी बात की टेंसन लें, क्यों? बेटी का विवाह कब होगा? जब समय आप कर्म इसका अरच ये नहीं है कि आप कर्म ना करें कर्म करते रहिए प्रयास करते रहिए बेटी का विवाह जब होगा हो जाएगा आप अच्छा लड़का ढूंडते रहें टैंसन नहीं लेना अरे महाराजी लड़के नहीं मिल रहा घबरा रहे हैं ब्लट पेसर हाई हो रहा यह कोई बात नहीं सांतिसी यह मान के चलिए करता धरता भगवान है जो करेंगे विहरी जी अच्छा करेंगे उनकी इक्षा में अपनी इक्षा मिला देनी चाहिए कोई एक ठपड़ भी हमारे गाल पे मारे तो यह मान लेना चाहिए कि यह भी भगवद इक्षा ही क्या करोगे भगवान की मर्जी के वेना कुछ नहीं होता पत्ता भी हिल रहा है तो भगवान की इक्षा से हिल रहा है यह समझेगा अब आप फिर इस सवाल करेंगे कि फिर जो लोग चोर चोरी करता है तो क्या वो भी भगवान की इक्षा है हाँ वो भी भगवान की इक्षा है क्योंकि जब वो चोरी करेगा पकड़ा जाएगा तो उसको दंड मिलेगा क्यों कि उसके करमों के अनुसार उसके भाग्य में दंड का विधान था तो वो वैसी जैसी होनी होगी वैसी करेगा भगवान बुद्धी मती गती वैसी बना देते हैं जो होना होता है तो मती गती भगवान वैसा ही हम और आपको सोच भी नहीं हम और आप जो सोचते हैं वह भी कंट्रोल भगवान के हाँच में होता है हम उतना ही सोच सकते हैं जो भगवान सुचवाएंगे उतना ही बोल सकते हैं जितना भगवान बुलवाएंगे उतना ही कर सकते हैं जितना भगवान करवाएंगे क्योंकि हम कठ पुतली हैं सबही न चाबत राम कर साइं आज का आदमी व्यर्थ में टंसन लेता है व्यर्थ में परेशान होता है ये जिंदगी परेशान होने के लिए नहीं मिली, ये जिंदगी मस्त हो करके जीवन जीने के लिए मिली अखो बिंदास जीओ आनंद से जीओ प्रसन्य चित्य से जीओ जो हो रहा है उसे भगवद इख्षा मान कर चलते है आनंद के लिए जीवन मिला है दुखी होने के लिए जीवन नहीं मिला के जरा सा संकट आया दुखी होने लग गए रोने लग गए अरे जब अच्छा समय आता है आदमी का तो वो जादा जब जादा वो जब अच्छा समय आता है तो आदमी उस अच्छे समय को accept करता है, स्वीकार करता है तो बुरा वक्त आये तो उसे क्योंना स्वीकार किया जाए इसलिए हर समय को भगवान की कृपा मानकर भगवान का प्रशाद मानकर उसे स्वीकार करना चाहिए तो आप बताओ आप और हम लोग क्या करते हैं आप कितने लोगों का पेट भरते हैं बताओ मैया कितने लोगों का पेट भरते हैं आप लोग दो लोगों का चार लोगों का दस लोगों का बताओ मैया ओ मेरी मा आप कितने लोगों का पेट भरती हो मैया आप से पूछ रहे हैं जो थोड़ी दिर पहले आपने जमाई ली है बताओ कितने लोगों का पेड़ भरते हैं आप दस लोगों का आप बता कितने लोगों का पालन करते हो आप लो दादा जी आप कितने लोगों का पालन करते हो हम और आप कितने लोगों का पालन करते है मैं यह बोलो मेरी मा किसी का भी नहीं सबके पालनहार कौन है भगवान इससे क्या सिद्ध हुआ हम जनम क्यों लिए है हम भगवान को प्राप्त करने के लिए अच्छे काम करने के लिए अच्छे विचारों को प्रगट करने के लिए अच्छे रास्ते पर चलने के लिए हमारा जनम हुआ है पर हम लोग बुरे रास्ते पर चलते हैं बुरे काम करते हैं अच्छे काम करो अच्छे रास्ते पर चलो और आनंद से जीवन जीते रहो जीते रहो ये ना सोचा जाए कि हम तुम्हें पाल रहे हैं हम तुम्हें खिला रहे हैं कोई किसी को नहीं खिलाता हर व्यक्ति अपने भाग्य का दाना पीना खाना पीना खाता एक राजा था एक राजा ने एक मक्के का दाना लिया मक्के का एक दाना लिया और दाना लेकर के अपने गुरु जी से बोला राजा सिंगहासन पर बैठके भरी सभाम है राजा ने कहा गुरू जी बताईए ये जो मक्के का दाना है यह दाना आप तो सब कुछ जानते हैं बताईए यह दाना इस दाने में किसका नाम लिखा है क्योंकि आप कहते रहते हो दाने दाने में लिखा है खाने वाले का नाम तो राजा ने कहा गुरू जी आप सब जानते हैं तो बताओ कि इस दाने में किसका नाम लिखा है गुरू जी बड़े ग्यानी थे, सामान्य नहीं थे त्रिकालग्य थे, बड़े उद्गड विद्वान थे सब कुछ जानते थे उन्होंने कहा राजन, इस दाने में वो कबूतर बैठा है उसे कबूतर का नाम लिखा है राजा बड़ी जोर से हसा, गुरू जी आज आपकी बाद जूटी हो जाएगी कबूतर खा ही नहीं सकता इससे क्योंकि ये मेरे हाँच में है, मैं खाऊंगा तो आपकी बाद जूटी हो जाएगी राजा बोले आपकी बाद जूटी हो जाएगी आज गुरू जी ने कहा बेटा दाने दाने में लिखा है खाने वाले का नाम यदि इस दाने में उस कबूतर का नाम लिखा है तो वो कबूतर ही खाएगा राजा जोर से हसा और हसते हसते उसने दाना अपने मुँ में डाल दिया जब मुँ में डाला तो वो हसने के कार्याणा वो दाना जाकर के उसके यहां गले में फस गया फस जाता ना कई बार भोजन हम लोगों क्या कई बार फिर जल्दी से पानी पीना पड़ता है खाने के तुरंद बाद अपको लगता के हां अंदर गया नहीं गले में रह जाता तो राजा हसने के कारण वो दाना खा लिया वो गले में फस गया अब फस गया वो चिलाने लगा ये वो चिलाने लगा तब क्या हुआ, अचानक उसे छीक आई और जब छीक आई, तो दाना नाक से बाहर आया और बाहर आया, तो छीक की कारण प्रेसर से दूर गिरा तो पक्षी तुरन तुड़ करके आया, दाना मुँँ में दबा के भाग गया गुरू जी ने कहा दूसरे के भाग्य का खा भी लोगे, तो वो तुम्हें पचेगा ही ने इसलिए दूसरे के हिस्से का नहीं खाना चाहिए जो थाली दूसरे के लिए परोस दी गई है, वो थाली आपको नहीं अर्चाद, वो भोजन आपको नहीं करना चाहिए जो अन्ने किसी के लिए निकाल दिया है वो उस तक पहुचाओ वो ना मिले तो गाय को खिला दो, कुट्टे को खिला दो उसके हक का ना खाओ जैसे आपने आपके दरवाजे में कोई भिखारी आया आपने कहा रुको हम आपके लिए कुछ लाते हैं आप अंदर लेने गए, मुठी भर चावल, कटोरी भर चावल तब तक वो भिखारी चला गया अब वो कटोरी भर चावल आपने उसके लिए निकाला है और वो चला गया अब उस चावल का क्या करेंगे उस चावल को अब घर में अंदर ले जाके वहां मठ डाल दो जहां से लाए हो अब वो किसी के हग का निकल गया वो किसी के नाम से निकल गया अब क्या करना चाहिए अब उस चावल को वो चला गया जिसको देना था तो या फिर किसी दूसरे को दो कोई दूसरा भिखारी आजाए तो उसे दे दो या गाय को दे दो या कुत्ते को दे दो या पक्षियों को दे दो पर उसे आप ना ग्रहन करो पैसे भी किसी के नाम के निकल गए तो आप उसे दीजिए अब उससे अपना काम ना करिएगा क्योंकि हम सब लोग अपने हक का खाएं किसी और के हक का ना खाएं इसलिए कहा करता हूँ कि हम और आप पालनहार नहीं है हम और आप किसी का पेट भरने वाले नहीं है सब के पालनहार भगवान है कितना हमारे पास जो धन है उसमें भी कितनों का नाम लिखा है ये इश्वर ने पहले से तैंकर रखा है इसलिए ये दास अनिरुद्ध ये गौरी गौपाल जी की रसोई में उतने ही लोग आकर प्रशाद पाते हैं जिन जिन के नाम का यहां दाना पानी है तो ये आपके भाग्यका ही आप लोग खा रहे हैं ये आप यही खा रहे हैं आपके भाग्यका इसलिए कोई किसी को नहीं खिलाता कोई किसी को नहीं देता भगवान ही सबको देने वाले हैं इसलिए दाता एक ही हैं दाता एक राम भिखारी सारी दुनिया और राम एक देवता पुजारी सारी तो महिय पालन हार कौन है करने कराने वाला कौन है हम कौन है कुछ भी नहीं हम कौन है हम सून्य है और रामजी भगवान जी कौन है अंक अच्छा बताओ सून्य बढ़ा की अंक बढ़ा शून्य बड़ा की अंक जोर से अंक एक दिन शून्य को घमंड आ गया सून्य ने कहा अंक से अरे अंक तुम तो एक एक चलते हो हम दस चलते हैं तुम एक कदम चलते हो हम दस कदम चलते हैं तुमसे बड़े हम हैं तुमारी कोई हैसियत नहीं अपनी हैसियत में रहा करो अंक से कहा शून्य नहीं क्योंकि एक के पीछे शून्य लगा देने से क्या हो जाता है दस मतलब शून्य संख्या को दस गुना वढ़ा देता सही है दो सून्य लगने से संख्या हो जाती है सौ तो सून्य जो है संख्या को दस गुना बढ़ाता तो सून्य ने कहा संख्या तुमारी कोई वैल्यो नहीं है क्योंकि तुम एक, दो, तीन, चार चलती हो एक, एक कदम हम सीधा दस कदम चलते हैं तो अंक बोला संख्या बोली सून्य भाई साब यदि आप बड़े हैं तो एक काम करो फिर आप ही बैठो हम चली तो सून्य सून्य रह गए पाँच आगे की संख्या हट गई पाँच सून्यों की वी वैल्यू तब है जब सामने संख्या हो दो सून्यों की वी वैल्यू तब है जब सामने अंक हो संख्या हो अंक नहीं तो सुन्य का कोई अस्तित्व नहीं उसी प्रकार राम नाम एक अंक है बाकी साधन सून राम रहे दसगून है राम विना सब सून भगवान अंक है हम सब सुन्य है यदि सुन्य अंक से जुड़ा रहेगा तो सून्य की भी जैजेकार होती रहेगे यदि सून्य संख्या से हट गया तो सून्य की कोई हैसियत नहीं तो हम सब सून्य हैं और भगवान अंक है इसलिए अपने आपको सून्य मान कर भगवान के चरणों से जोड़े रखो तो कुछ बना रहेगा अस्तित्व और भगवान से छूट गए तो शून्य की क्या है सियत सून्य अंक से जुड़कर दस गुना बढ़ता है भग भगवान से जुड़कर के उसका भी वैभव यशकीरती परिवार दस गुना बढ़ता है इसलिए जोड़के रखिए ये घमंड ना पालिये कभी कि हम कर रहे हैं सदा ये भाव बना के रखिए कि सब कुछ भगवान कर रहे हैं हमारी मर्जी से कुछ नहीं हो रहा है सब किसकी मर्जी से हैं है न मेरी मा ये उगली उठाओ अपनी जर्या सभी लोग एक हाथ की एक उगली पीछे वाली मेरी मा ओ मैया उठा लो हाँच एक उगली अपनी और हिला लो ऐसे ऐसे उगली हिलाओ चलो बस करो अब ये बताओ कि ये जो उगली आपने हिलाई ये किसके बल से हिलाई किसका बल था ये आपका भगवान जी का हाँ ये बल भी हमारा बल नहीं है मेरी मा हम लोगों में इतना भी बल नहीं है कि हम अपने शरीर के एक अंग को हिला सके जब कोई बीमार पढ़ जाता है जिसको पैरलाईस हो जाता है लकवा मार जाता है उसका शरीर हिलता डुलता नहीं है कितने लोग ऐसे हैं जिनके हाँच नहीं काम करते पाव नहीं काम करते आँख नहीं काम करती क्यों जब तक भगवान चाहेंगे तब तक वाणी काम करेगी जब तक भगवान चाहेंगे आँख काम करेगी भगवान चाहेंगे तो कान काम करेंगे भगवान चाहेंगे तो हाथ काम करेंगे भगवान चाहेंगे तो पाव काम करेगा भगवान नहीं चाहेंगे ना तो शरीर होगा रखे रहो अपना सरीर कोई parts काम ही नहीं करेंगे जिसे कहते हैं paralysis हो गया लकवा मार गया आधा शरीर काम नहीं करता क्यों नहीं करता जब तक भगवान की एक्षा है काम करता है एक्षा नहीं है नकाम नहीं करता ये शरीर भी तुमारे हमारे हिसाब से नहीं चलता ये शरीर भी भगवान की मरजी से चलता हमारे आपके हाँच में कुछ भी नहीं है मिरी मा कुछ भी नहीं इसलिए वियर्च का घमंड ना किया जाय किसी चीज का माल कजाना को तो छोड़ दो मिरी मा ये शरीर भी अपनी समपत्ती नहीं हम आप सम मरेंगे नी तो ये शरीर भी छोड़ के जाना पड़ेगा इसकार्च यही है कि हम घमंड किसका करें ये उंगली भी हम अपने बल से नहीं हिला रहे है इसमें भी भगवान की शक्ती है जो बीमार पढ़ जाता है कई बार आप इतने बीमार पढ़ जाते हैं कि आपको हाथ पाउं हिलाने की भी हिम्मत नहीं बचती आप लोग कई बार कहते हैं हमारी आँख खोलने की हिम्मत नहीं है विमार पढ़ने पर ऐसा होता है कि नहीं कि आँख खोलने की भी हिम्मत नहीं है तो ये जो हिम्मत कह रहे हो आप ये हिम्मत कहां से आ रही है कौन है ये आँख खोलने की हिम्मत देने वाला चलने फिरने की हिम्मत देने वाला तो क्यों हम ये कहें कि ये सब हम कर रहे हैं हम कौन हैं ये बताओ हम कौन हैं कौन हैं आप आपका परचे क्या है कौन है आप कुछ भी नहीं है हमारा अस्तित्व फिर भी हम लोग अपने डींगे मारते फिरते हैं हम ये हम्बो ना कुछ नहीं है अभिमान त्याग दो मिटा दो जब हमारा शरीर पूरा हो जाता है जब म्रत्यू आती है ना तो हम लोग जल जाते हैं और जलने के बाद क्या बचती है हमारी जोर से सिर्फ राक कितने रुपए के घड़े में आ जाती है बोलो हम मैया पच्चिस गया जमाना पच्चिस वाला पचास हो गया महंगा हो गया घड़ा पचास रुपए के घड़े में तुमारी पूरी राक आ जाएगी जो बड़ी बड़ी बातें करते थे बड़ी गाड़ी बड़े बंगले का बड़ा रुतवा दिखाते थे बड़ी अकड़ दिखाते थे उड़ रही है तुमारी राक पचास रुपए के घड़े में पूरी की पूरी है ना जब तक जिन्दा थे तो कितना सामान था मर गए तो मुठी भर राक रह गई है ये सचाई कितने ऐसे आप ने देखे होंगे जो आपके देखते देखते जिनका नाम जिनका यस जिनकी कीरती सब कुछ पड़ा का पड़ा धरा का धरा रह गया अंत्व मुठी भर राक बन गई हाँ? हाँ? आप मैसे कितने लोग ऐसे हैं जो एक दिन राख हो जाएंगी हैं अरे सब लोग हैं? सब तो आप लोग राख हो क्या? हाँ हम भविश्य की राख हैं हम भविश्य की उड़ती हुई राख हैं धूल है इसलिए भगवान के चरणों की धूल ही माना करो के हेना अच जब मैं मर जाऊंगा और मेरे शरीर की राख उड़ उड़ के वो धूल का कण विहारी जी के चरणों में जाकर चिपक जाएगा तो जीवन सार छखो जाएगा राधे तेरे चरणों की गर धूल जो बन जाऊंगा ये धूल है आप हम एक दिन सी धूल मिट्टी में मिल जाएंगे आज नहीं कल नहीं परसों 2030 तक नहीं तो 2040 तक नहीं तो 2050 तक नहीं तो 2060 तक नहीं तो 7080 तक और बताओ क्या बोल दें हम पार करा दें 2000 को नहीं ये सच्चा ही है अब बताओ जब हम राख हैं भविष्च की मुठी भर तो अब एटिट्यूट किसका करें घमंड किसका करें हम बताओ जगड़ा किससे करने जाएं अब किससे लड़ें ये शरीर हमारा जगड़ा करने के लिए नहीं मिला लड़ने के लिए नहीं हम किस किस के दोस देखें इसलिए अपने दोस देख लो और भगवान के गुणों में मस्त रहो भगवान जैसा कोई गुणी नहीं पर हमारे जैसा कोई दोसी नहीं बुरा जो देखन में चला बुरा न मिलिया कोई जो दिल खोजा आपना हमसे बुरा ना हम बुरे हैं भगवान अच्छे हैं अच्छाई भगवान की देख लो बुरा ही स्वयम की देख लो बात खतम बिर्च का जुटा अटिट्यूट अभिमान हमें जानते नहीं कॉलर खड़ी करकरके लोगें दीगें मारते रहते हैं बिर्च का गाल वजाते रहते हैं कौन बचा है जो तुम बचोगे इतनी लंबी लंबी बातें ना किया करो सपनों में ना जिया करो यद्धार्च पहचानो सत्य को जानो